कांग्रेसियों के द्वारा भाजपा के प्रदेश कार्यालय में हुए पथराव के विरोध में दुर्ग के बीजेपी युवा मोर्चा के द्वारा जवाब देते हुए राजीव भवन में प्रदर्शन किया गया।
2019 के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ राहुल गांधी द्वारा की गई टिप्पणी के कारण उनकी सदस्यता रद्द की गई। सदस्यता रद्द किए जाने से नाराज कांग्रेसियों ने बीजेपी प्रदेश कार्यालय में पत्थरबाजी करते हुए नारेबाजी की, जिसके विरोध में बीजेपी युवा मोर्चा द्वारा दुर्ग में कांग्रेसी कार्यकर्ताओं को जवाब देते हुए दुर्ग के राजीव भवन में पुतला दहन किया गया और राज्य सरकार के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे लगाए गए। इस अवसर पर किए गए प्रदर्शन में बड़ी संख्या में बीजेपी कार्यकर्ता मौजूद रहे, जहां भाजपाई और कांग्रेसियों को रोकने बड़ी संख्या में पुलिस बल भी मौजूद रही। इस संबंध में भाजपा के प्रवक्ता दिनेश देवांगन ने अपनी प्रतिक्रिया कुछ इस प्रकार दी है।
जब कांग्रेस की पार्टी की सरकार थी मनमोहन सिंह की, तब जो कानून बना था, उसी कानून के अनुसार राहुल गांधी जी को सदस्यता गंवानी पड़ी है। हम सब जानते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से व्यक्तिगत नफरत करते करते वो पूरी जाति को गाली देने लगा, पूरे पिछड़े समाज को गाली दिया है। और इसी मुद्दे पर उस समाज की जो भावना आहत हुई थी, आहत हुई थी, उसी को लेकर कोर्ट में मामला चल रहा था और सूरत के कोर्ट ने राहुल गांधी जी को दो साल की सज़ा सुनाई है। और भारत का कानून यह कहता है अगर किसी को दो वर्ष की सज़ा होती तो तत्काल उनकी सदस्यता जाती है। उसी कानून के तहत राहुल गांधी जी की सदस्यता गई है, लेकिन कांग्रेस के लोग इसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के भी विधायक और सांसदों ने अपनी सदस्यता इसी कानून के मामले पर गंवाई थी, लेकिन आज जब खुद की बात आई तो कांग्रेस के लोग इसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। और ये दुर्भाग्यजनक ये भी है कि जैसे ही उसकी सदस्यता गई, उससे पहले जब सज़ा हुई थी तो उनके वकीलों को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जाना था। ऐसा लगता है कि उन लोगों ने इस पर ध्यान नहीं दिया और उसके कारण उनकी सदस्यता गंवानी पड़ी और इससे बौखलाए कांग्रेसी जिस प्रकार से तोड़फोड़ कर रहे हैं। कल रायपुर में भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में कार्यालय में जो तोड़फोड़ किए हैं, ये बेहद दुर्भाग्यजनक है और निंदाजनक है। ये जनता देख रही है, आने वाले समय में अब कांग्रेस मुक्त भारत हम बढ़ रहे हैं।
राहुल गांधी की संसद सदस्यता समाप्त किए जाने की खबर तूल पकड़ती जा रही है और इस मामले को लेकर राजनीति भी काफी गरमाई हुई है। देखना होगा कि यह मामला आगे किस प्रकार का मोड़ इख्तियार करता है। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की रिपोर्ट।